Just For Kids.
प्यारे बच्चों, सलाम अलैकुम। हम वो वाहिद जनरेशन हैं जो हम इस वबा से गुज़रे हैं। 2020 में हम लोगों ने कोरोना वायरस देखा, जिसके वजह से सब कुछ लॉकडाउन हो गया। यानी जब हम बड़े होंगे तो हम अपने बच्चों को स्टोरी सुनाएंगे। आई I mean mean, मैं तो बड़ी हो गई हूँ, जब आप बड़े होंगे और आपके बच्चे होंगे इंशाल्लाह, तो आपके पास स्टोरी सुनाने के लिए होगी कि कैसे आप लॉक हो गए थे घर में। मुझे आप सबको यहाँ देखकर बहुत खुशी हो रही है, सेहत और तंदुरुस्ती के साथ। आज हम सेलिब्रेट कर रहे हैं Just For Kids का 200 एपिसोड। हम एंकर्स तो चेंज होते रहते हैं, लेकिन जो कांस्टेंट थे वो आप थे बच्चों, यानी हमारी जो ऑडियंस थी, प्लस जो हमारे स्टूडियो में आने वाले बच्चे थे, आप लोगों का यहाँ आने का शौक़, आपका कंट्रीब्यूशन, ये एक रीज़न है जो आज हम इस एपिसोड तक पहुँचे हैं। चलिए स्टूडियो में मौजूद बच्चों से मुलाकात करते हैं और आप लोग जो घर बैठे हैं, आप अगर Just For Kids में आना चाहते हैं तो आप ज़रूर Channel WIN से राब्ता करें और ज़रूर यहाँ आएँ, हम सब आपको यहाँ देखना चाहेंगे। Let's start. सलाम अलैकुम किड्स। इससे पहले मैं अपनी स्टोरी स्टार्ट करूँ, आप मुझे अपना नाम बताइए और बताइए मुझे आपकी एक एक हॉबी कि आपको क्या करना पसंद है।
I am Fatima Merchant and I li- like to read Quran and skating.
Quran, you like to read Quran and you like to do skating also. माशाल्लाह, वेरी गुड। आप बताइए।
My name is Nida Fatima. I like reading and cycling.
Reading and cycling, माशाल्लाह, वेरी गुड। आप बताइए।
My name is Sakina Merchant. I like to cook and I like to uh, read.
You like to cook, माशाल्लाह, ये हॉबी मुझे चाहिए। सही बात है, बहुत अच्छी बात है। आपको इस एज से कुकिंग का शौक है, I am sure आप इंशाल्लाह लाइफ में बहुत बड़ी शेफ बनेंगी, राइट?
Yes.
Very good. चलिए बॉयज़ आपसे स्टार्ट करते हैं।
My name is Hussain Raza Merchant and I like to read, to cycle and I like to skate.
Very good, माशाल्लाह।
My name is Raza Ali Mirza and I like to uh, cook and I like to cycling and I like like skating on skateboard.
ji.
Like
You like to cook, you like to cycle and you like to do skating. क्या बनाते हैं आप?
<laughs>
चाय बनाते हैं?
just um, egg and chai.
Egg and chai, okay, very good.
And Maggi.
And Maggi also, very good. आप बताइए, अपना नाम बताइए और आपको क्या करना पसंद है। कुछ भी हो सकता है, वो टीवी देखना, फ़ोन में गेम खेलना, फुटबॉल खेलना, मैच देखना, इट कैन बी एनीथिंग। बताइए।
My name is Mohammad Baqir.
जी,
कोई हॉबी नहीं।
हाँ मोहम्मद बाकिर, ये तो ठीक है, हम में से बहुत से लोग होते हैं जो हमें नहीं पता होता है कि हमें क्या करना पसंद है, but you should develop a hobby. आपको देखना चाहिए कि आपका इंटरेस्ट किस तरफ है। आपको रिलीजियस चीज़ें करना पसंद है या आपको लोगों से मिलना जुलना पसंद है, ये सारी एक हॉबी होती है कि आपको ट्रैवल करना पसंद है, बाहर जाना पसंद है, ये सब हॉबी में इंक्लूड होता है। यानी जो चीज़ आप शौक़ से करते हैं वो आपकी हॉबी हो, चाहे क्यों कपड़े पसंद करना ही क्यों ना हो कि नहीं मुझे ये कपड़े अच्छे लगते हैं, यानी कपड़े पसंद करना आपकी एक हॉबी है। So you should develop a hobby and you should think कि आपको क्या पसंद है लाइफ में करना और उस पर फोकस करना चाहिए। ठीक है किड्स, तो आज की हम स्टोरी शुरू करते हैं। Are you all ready? Very good. ठीक है, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज हम जिसके बारे में बात करने वाले हैं वो हैं जनाब मूसा अलैहिस्सलाम और जनाब खिज़र अलैहिस्सलाम। जनाब मूसा अलैहिस्सलाम उलुल अज़्म पैगंबर है या नहीं, कोई बता सकता है? जी बताइए आप निदा।
Hazrat Musa was a Ulul Azm prophet.
Of course वो उलुल अज़्म पैगंबर हैं। अच्छा, जनाब मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में ये बताइए कि उनके ऊपर कौन सी बुक जो है तो नाजिल हुई, कौन सी बुक लाए? जी, because he is the first one. Hussain आप बताइए, माइक दीजिए हुसैन को प्लीज़। जो जल्दी हाथ उठाएगा I will give chance to that person. Okay जी बताइए Hussain.
I'm not sure.
Okay, can you take a guess?
Zabur.
ज़बूर, कोई और बताएगा? जी रज़ा अली आप बताइए।
शायद से बाइबल।
नहीं, बाइबल नहीं है। जी निदा आप ही बताइए।
Taurat.
वेरी गुड। जो जनाब मूसा अलैहिस्सलाम पे जो किताब नाजिल हुई थी वो तौरेत थी, यानी हम उसे ओल्ड टेस्टामेंट भी कहते हैं, राइट। तो जनाब मूसा अलैहिस्सलाम के ऊपर जब तौरेत नाजिल हो गई और जनाब मूसा अलैहिस्सलाम अपने कौम की तबलीग करते, उन्हें बताते ये करो, ये नहीं करो, ये सही है, ये गलत है, बहुत ज़्यादा वो अपने कौम को सही गलत से रोकते। तो एक शख्स उसमें से खड़ा हुआ, ऐसे ही जनाब मूसा अपने लोगों को बता रहे थे अच्छी बातें कि ज़िंदगी में क्या करना चाहिए, हमारा मकसद क्या है। तो उस शख्स ने खड़े होकर पूछा जनाब मूसा से, क्या आपसे ज़्यादा समझदार आदमी कोई इस दुनिया में है? तो जनाब मूसा तो नबी हैं, उलुल अज़्म पैगंबर हैं, लेकिन उन्होंने ये नहीं कहा नहीं नहीं मैं ही सबसे समझदार आदमी हूँ, बिल्कुल उन्होंने ऐसा नहीं कहा। उन्होंने कहा मुझे नहीं पता। जैसे ही उन्होंने कहा मुझे नहीं पता, जनाब जिब्रील अलैहिस्सलाम खुदा के हुक्म से उनके पास आ गए और कहने लगे कि आप जाइए और जनाब खिज़र अलैहिस्सलाम से मुलाकात करिए। कोई बता सकता है जनाब खिज़र अलैहिस्सलाम की क्या एज है? जी रज़ा अली ट्राई करिए।
शायद one thousand 98 शायद।
नहीं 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 जी निदा, आप बताइए।
He is still alive.
He is still alive, yes, very much he is alive, but उनकी एक अप्रॉक्सीमेटली क्या एज बताई जाती है? एनीबॉडी? ओके, उनकी एज जो बताई जाती है जनाब खिज़र अलैहिस्सलाम चार हज़ार साल के हैं, फोर थाउजेंड ईयर्स, यानी आप होंगे ten, eleven, seven, nine, twelve, right? He is four thousand years old, can you imagine? खैर, तो अब जब इतना बुज़ुर्ग शख्स कोई होगा तो अब जाहिर सी बात है उन्हें सबसे ज़्यादा इंटेलिजेंट होना चाहिए। तो जनाब मूसा अलैहिस्सलाम को जनाब खिज़र अलैहिस्सलाम के पास अल्लाह ने कहा कि आप जाइए और उनसे कुछ सीखिए। जनाब मूसा अलैहिस्सलाम ने सोचा मैं अकेला क्यों जाऊं, मैं ले जाता हूं अपने साथ जनाब यूशा बिन नून को। यानी जो वो जनाब यूशा बिन नून थे, बाद में जनाब मूसा अलैहिस्सलाम के वसी भी हुए। जनाब हारून अलैहिस्सलाम होने वाले थे लेकिन उनका इंतकाल हो गया था जनाब मूसा से पहले, तो जनाब यूशा बिन नून उनके वसी बने थे जनाब मूसा अलैहिस्सलाम के बाद। तो उन्होंने अपने साथ उन्हें ले लिया और वो लोग निकल गए सफ़र पर, क्योंकि सफ़र अकेले करना बहुत, उस ज़माने में तो इतनी फैसिलिटीज़ थी नहीं, ऊँटों का सफ़र होता था और हम लोगों को जानवरों पे जाना पड़ता था, तो बहुत ज़्यादा सहरा होते थे। उन्होंने एक साथी ले लिया कि कंपेनियन हो जाएगा सफ़र में। तब उनको उन्होंने एक मछली रख ली। जहाँ पे जिब्रील ने उन्हें बताया कि जब तक ये मछली आपके पास है समझिए आपकी मंजिल नहीं आई है। जब ये मछली आपसे घूम जाए या आपको आ, समंदर में कहीं चली जाए, उस वक्त आप समझिएगा कि आपकी मंजिल आ गई है। फिर वो लोग एक जगह पहुँचे, फिर वहाँ से उन्होंने कश्ती कर ली और कश्ती में वो बैठ गए उस मछली को लेके। एक बहुत तवील सफ़र के बाद ऐसा हुआ, कुछ ऐसे सर्कमस्टेंस हुए कि वो जो मछली उनके पास थी उसके मुंह में कुछ पानी के कतरे पड़े समंदर के, और वो मछली फ़ौरन जंप कर दिया उसने समंदर में। लेकिन जनाब मूसा इतने थक गए थे कि उनको क्लिक नहीं हुआ कि मछली यहाँ गायब हो गई है, वो आगे बढ़ गए। तब उनको जनाब यूशा बिन नून ने बताया कि आपको जनाब जिब्रील ने बताया था जब ये मछली गायब हो जाएगी तब आपको जनाब खिज़र मिलेंगे। तो जनाब मूसा को याद आया, अरे हाँ ऐसा ही था। फिर वो उस जगह पलट कर वापस आए, फिर कुछ देर रुके और जनाब मूसा अलैहिस्सलाम को जनाब खिज़र अलैहिस्सलाम वहाँ मिल गए। फिर उन लोगों ने अपनी कश्ती छोड़ दी और जनाब खिज़र अलैहिस्सलाम के साथ उनकी कश्ती पे सवार हो गए, जिसमें और भी कई लोग थे। पहले ज़माने में ऐसे होते थे ना, मछुआरे होते थे, कश्ती वाले होते थे, वो लोगों को यहाँ से वहाँ ड्रॉप करते थे, उसके कुछ पैसे लेते होंगे या जो भी कीमत लेते होंगे। और फिर जो है तो उन्होंने जनाब खिज़र से कहा कि मुझे आपके साथ कुछ वक्त गुजारना है, आपसे कुछ सीखना है। जनाब खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा आप मेरे साथ सब्र नहीं कर पाएंगे। तो उन्होंने कहा नहीं नहीं, मैं बिल्कुल, आप देखिए मुझे साबिरों में पाएंगे, मैं आपके साथ सब्र करूंगा, बस आप मुझे कुछ दिन अपने साथ रख लें।
तो जनाब खिज़र थोड़े से रिलेक्टेंट थे, हेजिटेंट थे कि नहीं शायद नहीं जमेगा या नहीं कर पाएंगे, लेकिन फिर उन्होंने उनके इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लिया और वो उसके बाद उनके साथ हो गए। अब जैसे ही किनारा नज़दीक आया, यानी जो कहते हैं हम शोर्स पर बोट पहुंचने लगी, जनाब खिज़र ने क्या किया, बहुत अच्छी सी जो बोट थी बैठ के उसमें हथौड़ी से छेद कर दिया। अब जनाब मूसा हैरान हो गए कि अच्छी खासी बोट को जनाब खिज़र अलैहिस्सलाम ने छेद कर दिया, क्या ज़रूरत थी इनको छेद करने की इस तरह से, और वो बेचारे की जो बोट ख़राब हो गई है अब उसको नुकसान भरना पड़ेगा। तो जनाब मूसा ने ये बात एक्सेप्ट की थी कि वो सवाल नहीं करेंगे, लेकिन अब वो बहुत ज़्यादा परेशान हो गए कि जनाब खिज़र ने अच्छी खासी बोट में छेद क्यों कर दिया। और वो बहुत ज़्यादा, हम लोग को भी ऐसा होता है ना, अरे इन्होंने ऐसा क्यों किया होगा ये काम, अच्छी बोट तो थी, कोई छेद थोड़ी करता है, बल्कि छेद हो तो उसे बना देता है। खैर फिर लेकिन उन्होंने प्रॉमिस किया था कि वो क्वेश्चन नहीं करेंगे, तो वो वहाँ से आगे बढ़ गए। फिर ऐसा हुआ कि वहाँ पर वो उस गांव में आए। पहले ज़माने में ऐसा होता था कि लोग आके कहते थे कि आप हमें मेहमान रखेंगे, तो अगर कोई एक्सेप्ट कर लेता था तो वो लोग उनके यहाँ मेहमान रहते, खाना पीना खाते, वहीं स्टे करते। तो उसी तरह जनाब मूसा और जनाब खिज़र ये लोग गए उस गांव में और जाके सबसे पूछने लगे कि क्या आप हमें मेहमान रखेंगे। तो वहाँ के लोग जो थे बहुत ज़्यादा इल नेचर निकले और अच्छे नहीं थे, तो उन्होंने सबने मना कर दिया। तब ये लोग भूखे प्यासे ही रह गए। और फिर जो है तो बच्चे कुछ खेल रहे थे, वहाँ से एक बच्चा आया। जैसे ही वो बच्चा नज़दीक आया, जनाब खिज़र ने अपनी तलवार निकाली और उसकी गर्दन उड़ा दी। अब जनाब मूसा हैरान परेशान कि अच्छा खासा बच्चा खेल रहा था, इसको मार दिया, क्यों किया। अब वो अपने आप को रोक नहीं पा रहे। उन्होंने बोला आपने इतने अच्छे बच्चे को क्यों मार दिया, अच्छे से खेल तो रहा था। तो उन्होंने सिर्फ देखा जनाब मूसा को, जनाब मूसा को याद आ गया, अरे मैंने तो प्रॉमिस किया था मैं क्वेश्चन नहीं करूँगा। और फिर लेकिन वो बहुत ज़्यादा परेशान थे। फिर कुछ दूर के बाद गए तो वहाँ देखा एक दीवार टूटी फूटी पड़ी है। जनाब खिज़र उसको बनाने में लग गए और कहने लगे आइए इसको साथ में मिलके बनवाइए। तो एक जो दीवार टूटी हुई थी वो दीवार उन लोगों ने पूरी मरम्मत करके पूरी दीवार बना दी। दीवार बनाना आसान काम थोड़ी होता है, पूरी दीवार मरम्मत करके बना दी। अब जनाब मूसा को सब्र नहीं हुआ। अब जनाब मूसा ने पूछा आप मुझे प्लीज़ बताइए आप क्या कर रहे हैं, जो गांव वाले हमें पूछते नहीं हैं आप उनकी टूटी हुई गांव की दीवार बना रहे हैं, अच्छे खासे बच्चे को आपने मार दिया, प्लस आपने जो है तो बोट जो गरीब आदमी की बोट थी उसमें आपने छेद कर दिया। अब जनाब खिज़र ने भी बोला कि अब हमारा पेशेंस भी ख़त्म हो गया है, मैंने आपसे कहा था आप मेरे साथ सब्र नहीं कर पाएंगे, ठीक है तो मैं आपको सारे आपके जो भी सवाल हैं उसका जवाब आपको दे देता हूँ, लेकिन उसके बाद फिर हमारे रास्ते अलग अलग हो जाएंगे। तो जनाब मूसा ने कहा ठीक है। फिर उन्होंने सारी चीज़ें अब एक्सप्लेन करना शुरू किया। उन्होंने पूछा कि जब आपने बोट में छेद क्यों किया, तो जनाब खिज़र ने बताया यहाँ इस गांव में एक बहुत ज़ालिम बादशाह है, वो गरीब जो ऐसे नाव वाले होते हैं, जो मछुआरे होते हैं, उनकी बोट्स उनसे छीन लेता है, उस पर कब्ज़ा कर लेता है। और लेकिन अगर किसी बोट में कोई डिफेक्ट होता है, टूटी है या सही नहीं है, कुछ और प्रॉब्लम है, तो वो वैसी बोट नहीं लेता है। इसीलिए मैंने शोर्स पर पहुंचने से पहले, किनारे पर पहुंचने से पहले छेद इसीलिए कर दिया था क्योंकि जब ये बोट टूट जाएगी तो जो इस गांव का बादशाह है वो उसे नहीं छीन पाएगा। और ये मछुआरा तो क्या है, अपनी रिपेयर कर लेगा वो बोट और फिर से वो चला पाएगा। तो जनाब मूसा को लगा रहे हाँ ये तो सही फिर था, फिर आपने वो बच्चे को क्यों मार दिया, कोई इस तरह से बच्चे को खेलते हुए मार देता है क्या? तो जनाब खिज़र ने बताया कि वो जो बच्चा था वो एक बहुत बुरी औलाद था, उसके माँ बाप को वो बहुत सताता था, उनकी दिल आज़ारी करता था। अब उसके बदले अल्लाह उन्हें एक बहुत ही नेक और सालेह औलाद देगा जो अपने माँ बाप के दिल का सुकून बन सके और अल्लाह उनको बहुत अच्छी औलाद से नवाजेगा इसके बदले। तो जनाब मूसा को लगा अच्छा ठीक है, ये भी ठीक है, दीवार क्यों बनाई आपने जब इन गांव वालों ने हमें खाने के लिए नहीं कुछ दिया, एक रोटी किसी ने नहीं पूछी हमें, आपने इनकी दीवार बना दी। तब जनाब खिज़र ने फाइनल एक्सप्लेनेशन ये दिया कि ये जो दीवार है इसके नीचे ख़जाना है जो एक आदमी ने छुपा के गया, बहुत ही नेक और अल्लाह वाला इबादत गुजार शख्स था, वो अपने बच्चों के लिए छुपा के और फिर वो मर गया, उसके बाद उसने वहाँ छुपा दी और उसके बाद उसकी इंतकाल हो गया। तो जब ये बच्चे बड़े होंगे ना तो ये हक उनका है, अल्लाह उन पर ये ज़ाहिर कर देगा। लेकिन ये दीवार इतनी खस्ता हाल हो चुकी थी कि अगर ये अभी टूट जाती तो कोई आकर उनका हक जो इनके बाप ने इनके लिए यहाँ रखा है वो कोई ले जाता। इसलिए मैंने अब वो दीवार बना दी है। अब जब वो बच्चे अपनी जवानी पर पहुँचेंगे तो अल्लाह उनके लिए ये ख़जाना ज़ाहिर कर देगा। तब जनाब मूसा को सारी चीज़ें समझ में आने लगी और साथ ही साथ ये सीख भी हमें मिली कि हमको अगर एक उलुल अज़्म पैगंबर ही क्यों ना हो, कभी ये नहीं सोचना चाहिए कि हमें सब आता है, हम सबसे ज़्यादा इंटेलिजेंट हैं, राइट? अच्छी लगी आप लोगों को स्टोरी?
यस।
वेरी गुड। तो आप बताएंगे कि आप लोगों ने क्या मॉरल निकाला इस स्टोरी में से? जी रजाली।
हमेशा सब्र रखना चाहिए।
परफेक्ट, ये सबसे ज़्यादा अहम मॉरल था कि हम लोगों को हमेशा सब्र रखना चाहिए। हो सकता है वो कुछ दिन और जनाब खिज़र के साथ रहते और कई चीज़ें भी वो उनसे सीख पाते, राइट? जी हुसैन आप बताइए, फिर मैं आप निदा आपसे पूछती हूँ।
We should not think that we are the most smartest in the world because there are many people who, who may be smarter than us.
Perfect, ये भी बिल्कुल सही है। हम लोगों को कभी ये नहीं सोचना चाहिए कि हम सबसे ज़्यादा समझदार हैं, क्योंकि हर शेर पर एक सवा शेर होता है, राइट? जी निदा आप बताइए।
We should never be proud that we can do everything and we are the best.
Exactly, तो हमें ये कभी नहीं सोचना चाहिए कि हमको सब कुछ आता है और हम हर चीज़ में बहुत अच्छे हैं। जी रज़ाली, आपके पास कुछ और है? जी जी बताइए।
कभी अपने आप पर नाज या अपनी तारीफ़ नहीं करना चाहिए, मैं ऐसा हूँ, मैं वो हूँ।
जी जी, जैसे जनाब मूसा ने भी जब उनसे किसी ने पूछा कि क्या आप सबसे ज़्यादा समझदार हैं, उन्होंने बहुत जल्दी जी हाँ मैं सबसे ज़्यादा समझदार हूँ, मैं तो नबी हूँ, बिल्कुल ऐसा नहीं किया, ना ही वो ऑफेंड हुए कि तुम मुझसे ऐसा सवाल कैसे कर सकते हो, मैं नबी खुदा हूँ, तुमको लगता है मुझसे ज़्यादा समझदार कोई होगा? यानी अगर कोई हमें क्वेश्चन करे तो हमें ना ऑफेंड होना है, ना अपने ऊपर हमें बहुत ज़्यादा ये रखना है कि हमें तो सब आता है, राइट? अच्छा ठीक है, तो मैं आ, मेरी स्टोरी ऑलमोस्ट ख़त्म हो गई है। अब मैं खाली ये देखूंगी आप में से अटेंशन कितने लोगों का था। जनाब मूसा अलैहिस्सलाम के जो वसी हैं वो कौन थे, कौन बने? जी सकीना, आप बताना चाहेंगी?
Yusha bin Nun.
यस, यूशा बिन नून थे। अच्छा, कौन होने वाले थे उनके नबी, आप बता सकती हैं, जो फिर नहीं हो पाए थे क्योंकि उनका इंतकाल हो गया था?
Ha-
मोहम्मद बाकिर, आप बताएंगे?
जनाब हारून अलैहिस्सलाम
वो क्यों नहीं बन पाए थे उनके वसी?
का इंतकाल हो गया था।
वेरी गुड, मतलब आप सब अटेंशन दे रहे थे स्टोरी को। उम्मीद करती हूँ आप लोग को ये स्टोरी अच्छी लगी होगी और मुझे आपके आंसर से पता चल रहा है कि you you all were paying attention, और हो सकता है आप में से कईयों ने सुनी हो, कईयों ने नहीं सुनी हो। जिन्होंने सुनी थी उनके लिए एक रिफ्रेशमेंट हो गया ना, उनको फिर से रिफ्रेश हो गई, याद आ गया। तो अपने आप को स्मार्ट ज़्यादा नहीं समझना है, क्योंकि कहीं ना कहीं जाकर ऐसा होता है कि अब आया ऊँट पहाड़ के नीचे, ठीक है। तो हमारे ऊपर भी कोई होता है जो हमसे ज़्यादा सुपीरियर होता है, राइट? भले क्लास मॉनिटर क्यों ना हो हम, पर हमसे ज़्यादा इंटेलिजेंट बच्चे भी होते हैं क्लास में, राइट? तो इसी मैसेज के साथ कि आप लोग अपने आप को ओवर स्मार्ट नहीं समझें। ऑफ कोर्स स्मार्ट समझना अच्छी बात है, लेकिन जहाँ ओवर स्मार्ट की बात आ जाती है तो वहाँ फिर इंसान गलतियाँ करता है, राइट? तो आप लोग हमेशा ये सोचें कि नहीं, हमसे ज़्यादा भी लोगों को आता है, और पूछने में कोई शर्म की बात नहीं कि ऐसा क्यों वैसा क्यों, ऑलवेज आस्क टू नो। तो अब मैं बुलाना चाहूँगी निशत फातिमा को। देखते हैं आज हमारे लिए क्विज़ में वो कौन से क्वेश्चंस लेकर आई हैं और क्या आप लोग आंसर कर पाते हैं या नहीं।
औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर बच्चों। सारी तारीफ़ पाक परवरदिगार की जिसने इतनी ग्लोबली पेंडेमिक जैसी सिचुएशन में हमें महफूज रखा और मौका दिया आपसे रूबरू होने का दोबारा। हम परवरदिगार के एहसानमंद हैं। और मुझे आपको ये बताते हुए बहुत खुशखबरी हो रही है, खुशी महसूस हो रही है कि आपके सपोर्ट से, आप सभी के इक्वली कंट्रीब्यूशन से हम आज 200 एपिसोड कंप्लीट करने जा रहे हैं। मैं शुक्र अदा करती हूँ तमाम पेरेंट्स का, तमाम किड्स का, जिन्होंने हमारे शो में आके पार्टिसिपेट करके, अपने रिव्यू शेयर करके, अपने सजेशंस दे के हमारे प्रोग्राम का ये स्टेज लाए हैं कि हमारा प्रोग्राम 200 एपिसोड मुकम्मल कर रहा है आज। Thank you. तो चलिए हम आगाज़ करते हैं अपने programme just for kids segment did you know का। अस्सलाम वालेकुम बच्चों।
कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद रखती हूँ सिस्टर फ़ातिमा ने जो आपको स्टोरी सुनाई है आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी।
Yes.
आपने उससे कुछ ना कुछ सबक सीखा होगा।
Yes.
तो ठीक है, तो चलिए हम अपने सेगमेंट उसको स्टार्ट करते हैं। तो मेरा फर्स्ट क्वेश्चन है टू गर्ल्स। तो गर्ल्स मुझे आप बताइए, हमारे किस नबी का लक़ब रूहुल्लाह है? निदा आप बताइए।
हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम।
वेरी गुड। बॉयज़ आपके लिए सेकंड क्वेश्चन है, आप बताइए किस नबी की वालिदा के लिए परवरदिगार ने मस्जिद के मेहराब में ग़िज़ा भेजी थी? आप बताइए मूसा।
जनाब मरियम।
वेरी गुड। बच्चों, बीबी इतनी पाक खातून थी कि परवरदिगार ने जब उनके ऊपर एक बहुत मुश्किल हालात आया, आए थे, कोई सपोर्ट नहीं कर रहा था उनका, तो परवरदिगार ने उनके लिए ग़िज़ा भेजी थी जन्नत से। और मैं आपको बताऊं, जो जन्नत की सरदार बीबियां होती हैं ना, उनमें से एक बीबी जो हैं जनाब मरियम भी हैं, जो हमारे प्रॉफिट जनाब ईसा की वालिदा माजिदा हैं। ठीक है, तो गर्ल्स आप बताइए, जनाब ईसा पे जो किताब नाजिल हुई थी उस किताब का नाम क्या है?
इंजील।
वेरी गुड। जनाब ईसा की जो किताब है जो वो उनके ऊपर नाजिल हुई थी उसको हम कहते हैं इंजील। आज के ज़माने में क्या इंजील मौजूद है? कोई बता सकता है मुझे? हाँ आप बताइए हुसैन,
Yes.
इंजील है?
No.
ओके, तो मुझे कौन बताएगा आज के आज के ज़माने में, दौर में जो हमारे पास एक होली बुक है, उस बुक का नाम क्या है? फातिमा आप बता सकती हैं? नहीं बताती हैं? आप पढ़ती होंगी, आप मदरसा जाती हैं, वहाँ कुछ किताब पढ़ती होंगी ना?
हाँ। हाँ।
कौन सी किताब पढ़ती हैं?
कुरान।
कुरान। एग्जैक्टली। तो कुरान शरीफ आज की हमारी होली बुक है जिसमें कोई एडिशन नहीं हुआ है, कोई चेंजेस नहीं हुए। ये वही किताब है जो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लिखी है। उनके ऊपर जिब्राइल अमीन नाजिल होते थे और जो भी उनका खुदा का कॉन्वर्सेशन होता था वो उसमें रिकॉर्ड है। और एक वाहिद वही किताब, यही किताब है जो हमें आज तक सही राह दिखाएगी, क़यामत तक ये किताब बरकरार रहेगी और सेफ्टी में है। किसके सेफ्टी में ये किताब है? रज़ा आप बताइए।
शायद इमाम ज़माना।
शायद नहीं। एग्जैक्टली इमाम ज़माना अजल्लाह ताला फ़रजहुश शरीफ इस किताब को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे हैं, इस वजह से इस किताब में आज तक कोई भी तब्दीली नहीं हुई है। ठीक है, चलिए। Okay, so now this question is for boys. मुझे पांच उलुल अज़्म पैगंबरों के नाम बताइए। ओके मूसा, आप बताइए।
रसूल खुदा।
ओके।
हज़रत इब्राहीम।
ओके।
जनाब मूसा।
हम्म।
जनाब ईसा।
ओके।
जनाब खिज़्र। खिज़्र।
नहीं, एक नबी थे जिन्होंने कश्ती बनाई थी, तो तो सुना ही होगा आपने वाकया। Okay, let's give it to Hussain. आप बताइए Hussain.
Prophet Noah.
Very good. Prophet नूह अलैहिस्सलाम। हम किसी भी प्रॉफिट का नाम विदाउट अलैहिस्सलाम के नहीं लेते हैं। ठीक है हुसैन? ओके। रसूल खुदा अलैहि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम, जनाब मूसा अलैहिस्सलाम, जनाब ईसा अलैहिस्सलाम और जनाब नूह अलैहिस्सलाम, ये हमारे पांच उलुल अज़्म पैगंबर हैं। अच्छा गर्ल्स, मैं आपसे एक इस पे एक और क्वेश्चन करती हूँ। आप बिकॉज आप लोगों को बताना था ना ये क्वेश्चन, मैंने बोला कि नहीं बॉयज़ को दे दो। मुझे बताइए इन पांचों रस, पांचों पैगंबरों में सबसे बड़ा मर्तबा किस नबी का है? ओके निदा, आप बताइए।
रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
वेरी गुड, एब्सोल्युटली राइट। हमारे पैगंबर जो है रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सबसे इन पांचों पा, इन फाइव प्रॉफिट में से इनका मर्तबा सबसे बुलंद है। ओके चलिए, now let's start our GK questions. तो again I will just give you a hint कि girls are leading boys. Games पसंद है आप लोगों को? ओके, तो कौन कौन से गेम्स खेलते हैं आप लोग? आप बताइए रज़ा।
GTA 5.
ओके, और आपका हुसैन?
फुटबॉल.
फुटबॉल पसंद है आपको, ग्रेट। मूसा, आप नहीं खेलते कोई गेम? कौन सा गेम खेलते हैं?
फुटबॉल।
फुटबॉल, ओके, यानी कि सारे बॉयज़ को आउटडोर गेम पसंद है। अच्छा गर्ल्स, आपको क्या पसंद है? आप लोग क्या करते हो फ्री टाइम में?
On mobile.
ऑन मोबाइल, वाओ, कौन सा गेम खेलती हो?
Roblox.
ओके, अच्छा,
It is an app which so many games are there in that.
ओ ओके। सो मेरा भी एक क्वेश्चन है जो गेम से रिलेटेड है, ठीक है? अब मुझे आप बताइए बॉयज़ कि इंडिया ने एक गेम, ऑनलाइन गेम बैन किया था, रिसेंटली बैन हुआ है, काफी फॉलोअर्स थे उसके, बताइए कौन बताएगा? ओह सो एंथुसियाज्म, my गॉड।
<laughs> बड़ी गर्ल्स का था। अच्छा चलो दे दो भाई ने, पॉइंट्स कम है इनके पास। बताइए।
PUBG.
Very good, PUBG. चलिए ठीक है, मैं थोड़ा सा इसको टफ करती हूँ अब आपके लिए। अब मुझे बताइए वो एग्जैक्टली डेट बताइए कि जिसमें इंडियन गवर्नमेंट ने पबजी को बैन किया था। कौन बताएगा? Raza, you want to try? अच्छा मंथ ही बता दिए,
शायद से नवंबर।
शायद से नवंबर। नहीं, पक्का वाला बताइए। पक्का वाला किसको पता है? मैं पक्का वाला बताती हूँ। पक्का वाला है सेकेंड ऑफ सितंबर ईयर 2020। अब पबजी आप खेलते हैं, बैन भी हो गया है, अब इसको भी याद रखिएगा। नहीं खेलते आप, चले कोई बात नहीं। अच्छा मुझे this this question is for girls, girls seems to be very bright. मुझे बताइए, एक क्वेश्चन है आपके लिए। IAF, Indian Air Force ने recently they have inducted aircraft. What is the name of that aircraft?
Inducting means
Inducted means यानी कि इंट्रोड्यूस्ड। अभी इंडियन एयरफोर्स ने कुछ एयरक्राफ्ट को इंट्रोड्यूस किया था, हाल ही की बात है ये।
Rafale.
Very good, Rafale. Rafale are the fighter aircraft जो इंडिया ने लॉन्च किए थे। और कहाँ लॉन्च किए पता है ये? इन्होंने टेंथ ऑफ सितंबर ईयर 2020 में अम्बाला एयरबेस इन हरियाणा में ये एयरक्राफ्ट लॉन्च हुए हैं, फाइटर एयरक्राफ्ट। ठीक है, याद रहेगा सबको अब? वेरी गुड, गुड। अच्छा मुझे किसी ने कहा था उनकी हॉबी क्रिकेट है यहाँ पे। So this question is again for boys. मुझे बताइए which two teams played IPL 2020? Okay मूसा, आपको ट्राई करना है।
Mumbai versus Delhi.
Mumbai versus Delhi, तो ये तो हाफ क्वेश्चन आंसर हो गया ना, पूरा पूरा बताइए, पूरा नाम क्या है उनका? Mumbai Indians versus Delhi Capital. और आपको पता है Delhi Capital formerly formerly it was known as Delhi Daredevils, जिसका अभी नेमिंग हुआ है as an Delhi Capitals. So who won? Very good, जी हाँ, so Mumbai Indians were the winner of IPL year 2020। Okay girls, तो ये क्वेश्चन आपके लिए है और please don't let me down because I am supporting you all. ठीक है, मुझे बताइए यूनेस्को का फुल फॉर्म क्या है?
United Nation Educational, Scientific and Cultural Organization.
Very good Nida.
तो यूनेस्को का फुल फॉर्म है United Nations Educational Scientific and Cultural Organization. So the ever first International Literacy Day was celebrated in the year 1966. तो टीम्स होप आपको ये सेशन काफ़ी नॉलेजेबल लगा।
Yes.
अब आपको सबको याद रहेगा क्या क्या दीन के साथ साथ हमने जो भी सोशल क्वेश्चन, जीके के क्वेश्चन आंसर्स यहाँ पे डिस्कस करे हैं, आप सबको वो याद रहेगा।
Yes.
Very good. So boys and girls, girls team A is the winner of this session. Congratulations girls, welcome.
Thank you.
तो चलिए बढ़ते हैं अपने सफ़र में आगे और देखते हैं नीलम हमारे Amazing Facts सेगमेंट में क्या लेकर आई हैं।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी व्यूअर्स, सलाम अलैकुम। आप तमाम का इस्तकबाल है प्रोग्राम Just For Kids के आखिरी मरहले सेगमेंट Amazing Facts में। व्यूअर्स, हम तकरीबन आपसे आठ महीने दूर थे। इन बच्चों को, इस माहौल को हमने बहुत मिस किया। हमने लास्ट एपिसोड में भी इसकी बात की थी और आज वो दिन है, वो मौका है जब Just For Kids ने अपने 200 एपिसोड्स को कंप्लीट किया है। व्यूअर्स, आपके सपोर्ट के बिना ये मुमकिन न था। आपके फीडबैक्स, आपके ओपिनियंस, आपने जिस तरह हमें सपोर्ट किया, मोटिवेट किया, साथ ही पेरेंट्स ने जिस तरह अपने प्यारे बच्चों को हमारे प्रोग्राम में भेजा, हमारे प्रोग्राम की शान बढ़ाई, और ये आपकी ही वजह से हम इस सफ़र में यहाँ तक पहुँच चुके हैं। तो सबसे पहले हम आपका शुक्रिया अदा करना चाहेंगे। साथ ही हमारे सारे ब्यूटीफुल किड्स को हम कहना चाहेंगे एक बहुत बड़ा thank you. Thank you kids.
Welcome.
अच्छा, जैसे कि मैंने कहा, हम हमारे सफ़र में Just For Kids के 200 एपिसोड्स कंप्लीट कर रहे हैं। तो आप मुझे ये बताइए कि हमने Amazing Facts सेगमेंट में सबसे ज़्यादा किन चीज़ों के बारे में बात की है?
Countries.
वेरी गुड रज़ा। हमने हमारे Just For Kids के Amazing Facts सेगमेंट में सबसे ज़्यादा जिन चीज़ों की बात की है वो है दूसरे मुल्कों की, दूसरी कंट्रीज़ की। इसके अलावा कौन से टॉपिक्स पे हमने नज़र डाली है?
Birds.
Birds, very good. हमने काफ़ी सारे बर्ड्स हैं जिनके बारे में मालूमात आपके साथ शेयर की है। बर्ड्स के अलावा
India.
इंडिया, हमने इंडिया के कई सारे फैक्ट्स हैं, इंडिया के कई सारे स्टेट्स हैं, इसकी इंफॉर्मेशन आपको बताई है। वेरी गुड, राइट।
Animals.
हमने काफ़ी सारे एनिमल्स की इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर की है। इसके अलावा काफ़ी सारे नेशनल पार्क्स हैं जिसके बारे में आपको बताया है, ओशंस के बारे में बताया है, इन्वेंशंस के बारे में बताया है। हम हमेशा की तरह इस बार भी हमारे सेगमेंट में आपको रूबरू करवाएंगे एक कंट्री के फैक्ट्स से। ये जो कंट्री है ये एक साउथ अमेरिकन कंट्री है, एक ऐसी कंट्री जिसका शुमार होता है दुनिया भर के सबसे छोटे मुल्कों में। आप में से कोई जानता है कि ये कंट्री कौन सी है?
आप जानते हैं रज़ा?
शायद श्रीलंका।
श्रीलंका? नो, हम साउथ अमेरिकन कंट्रीज़ की बात करें और ये कंट्री बहुत छोटी है, लेकिन ये एक ऐसी कंट्री है जो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। यहाँ के साहिल पर अगर आप जाकर बैठे तो आपको बहुत सुकून मिलेगा। साथ ही एक ऐसी कंट्री है जिसमें अभी the newest wonder of the world मौजूद है। आप जानती हैं निदा, हम किस कंट्री की बात कर रहे हैं?
पुरू।
यस, हम बात कर रहे हैं द कंट्री पेरू की। ये एक साउथ अमेरिकन कंट्री है, एक ऐसी कंट्री जहाँ पर स्पेन का काफ़ी इन्फ्लुएंस है। तो अगर हम बात करें यहाँ की नेशनल लैंग्वेजेस की, यानी यहाँ पे जो लोग रहते हैं, यहाँ की जो आबादी है, ये कौन सी लैंग्वेज में बात करना पसंद करती है, तो वो कौन सी लैंग्वेजेस होंगी?
Spanish.
Spanish, very good. अगर हम बात करें यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेजेस की, तो यहाँ पे तकरीबन 80% आबादी, 80% पॉपुलेशन स्पेनिश में बात करती है। स्पेनिश के अलावा यहाँ पे क्वेचा और एमेरा वो लैंग्वेजेस है जिसमें यहाँ के लोग बात करते हैं। और साथ ही ये सिक्स्थ ऐसी कंट्री है जहाँ पर गोल्ड काफ़ी ज़्यादा तादाद में मिलता है। अच्छा, आप हमें ये बताइए कि यहाँ का कैपिटल क्या है? यहाँ का कैपिटल यहाँ का सबसे बड़ा शहर भी है।
Lima.
लीमा, राइट। पेरू का कैपिटल है यहाँ की सिटी लीमा और ये यहाँ का सबसे बड़ा शहर भी है।
इस कंट्री को पेरू क्यों कहते हैं?
वेरी गुड मूसा, ये बहुत ही अच्छा सवाल है। इस कंट्री को हम पेरू क्यों कहते हैं? जैसे कि हमने कहा कि यहाँ पे स्पेनिश इन्फ्लुएंस, स्पेन का इन्फ्लुएंस काफ़ी ज़्यादा है। इसे अपना नाम भी स्पेनिश अल्फाज पेलू से मिला है, जिसके मायने होते हैं एक नदी। साथ ही जहां हम बात कर रहे हैं इस कंट्री की, तो आपको जानकर बहुत हैरत होगी कि अगर हम इस कंट्री को, पेरू को स्काईलाइन से देखें तो आपको बहुत अजीबो गरीब डिज़ाइंस देखने मिलेगी। जैसे कि अगर हम इंडिया से ट्रैवल करते हैं, बाहर जाते हैं और हम इंडिया की स्काईलाइन देखते हैं तो हमें किस तरह हमारी कंट्री के जो कोस्टल बॉर्डर्स है उस पर लाइट्स वगैरह हम देखते हैं अगर रात के वक्त हम ट्रैवल करें तो। उसी तरह अगर हम पेरू की स्काईलाइन में ट्रैवल करें तो हमें अजीबो गरीब डिज़ाइंस देखने मिलती हैं। आप जानते हैं कि यहाँ के लोगों का क्या कहना है कि ये डिज़ाइंस किन चीज़ों को सिंबलाइज करती है, या यहाँ के जो लोग हैं वो इसके बारे में क्या कहते हैं? जानना चाहेंगे आप लोग?
यस।
इस कंट्री में जो लोग रहते हैं उनका ये कहना है लाइक ये डिज़ाइंस एलियंस ने बनाए हैं।
Funny right? एलियंस किस तरह डिज़ाइन बना सकते हैं हम ये सोचेंगे। अच्छा किड्स, वैसे एक ऐसा वेजिटेबल है जो ज़्यादातर हर बच्चे को खाना पसंद होता है और बड़े भी इसे खाना काफ़ी पसंद करते हैं, यानी हम बात कर रहे हैं पोटैटोज़ की। और अगर हम बात करें पूरी कंट्री की तो यहाँ पर तकरीबन तीन हज़ार किस्म के पोटैटोज़ मिलते हैं। यानी हम सोच सकते हैं कि यहाँ पर जो फ्रेंच फ्राइज़ मिलती होगी ये कितने सारे फ्लेवर्स में और कितने सारे अलग-अलग तरह की मिलती होगी, राइट?
Yes.
इसके अलावा पेरू की जो ज़मीन है, इसका जो रकबा है, इसका तकरीबन सिक्सटी परसेंट हिस्सा अमेज़न फॉरेस्ट से घिरा हुआ है। और शायद यही वजह है कि ये एक ऐसी कंट्री है जहाँ पर आप एक दिन में सबसे ज़्यादा बर्ड्स देख सकते हैं, अलग-अलग तरह के, अलग-अलग स्पीशीज़ के। इनका वर्ल्ड रिकॉर्ड है कि यहाँ पर एक दिन में आप सबसे ज़्यादा बर्ड्स देख सकते हैं। दुनिया का सबसे बड़ा परिंदा भी आप पेरू में देख सकते हैं। ओके?
Okay.
साथ ही जिस तरह हमने सेगमेंट के स्टार्टिंग में कहा था कि the new seven wonders of the world भी आपको यहाँ देखने मिलेगा और इसका नाम है माचू पिचू। आप रिपीट कर सकती है Fatima?
Machu Picchu.
Machu Picchu. Machu Picchu was built in fourteenth century, two thousand meters above sea level. It is a UNESCO World Heritage Site. It is also referred as Lost City of Incas. इसके अलावा अगर हम बात करें लेक टिटिकाका की तो ये दुनिया का सबसे बड़ा लेक है और ये भी पेरू में मौजूद है। इसके अलावा the Cerro Blanco sand dune is the highest in the world. यानी ये एक ऐसी कंट्री है जहाँ पर आपको seven wonder, one of the seven wonders of the world भी देखने मिल जाएगा। साथ ही आप यहाँ पर lake, sand dunes, Amazon forest और कई सारी चीज़ें हैं जो देख सकते हैं। तो ये सारे फैक्ट्स जो हमने आपके साथ शेयर किए ये आपको याद रहेंगे?
Yes.
व्यूअर्स, हम आपसे ये कहना चाहेंगे कि हम उम्मीद करते हैं कि बच्चों के साथ-साथ आपकी मालूमात में भी ज़रूर इजाफा हुआ होगा। हम आपसे ये भी कहना चाहेंगे कि ये सारी मालूमात, ये सारे प्रोग्राम्स Channel WIN पर जो आते हैं ये आप यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसी के साथ हमें दीजिए इजाज़त, पर बने रहिए Channel WIN के साथ। Paygham e Insaniyat। शुक्रिया।